ओम शांति। आज 16 सितंबर 2022 के बाबा के अनमोल मधुर महावाक्य सुने। Aaj Ki मुरली है पूज्य और पुजारी, ज्ञान और भक्ति। बाबा कहे अब धीरे धीरे तुम्हें पुरुषार्थ करते हुए पूज्य स्वरूप में आना है और पुजारीपन की सारी निशानियों को समाप्त करते जाना है। बाबा बच्चों को यही तराजू के दो पलड़े दिखा रहे हैं, जिसमें एक है ज्ञान, दूसरा है भक्ति का तराजू। बाबा कहे इस समय ज्ञान का तराजू थोड़ा हल्का है और भक्ति का तराजू भारी है, लेकिन धीरे धीरे जैसे जैसे ज्ञान को ग्रहण करते जाएंगे तो बाबा कहे तुम्हारा ज्ञान का तराजू भारी होता जाएगा, ज्ञान की परिपक्वता आती जाएंगी और भक्ति का तराजू हल्का हो जाएगा। फिर सतयुग के अंदर सिर्फ ज्ञान की प्रारब्ध रहेगी। तो इसीलिए बाबा कहे ये ज्ञान के तराजू को भारी करते जाना है। सुनते हैं बाबा के मधुर महावाक्य। ओम शांति। मीठे बच्चे, यह पूज्य और पुजारी ज्ञान और भक्ति का वंडरफुल खेल है। तुम्हें अब फिर से सतो प्रधान पूज्य बनना है। पतित पने की निशानी भी समाप्त करनी है। आज की मुरली से प्रश्न है, बाप जब आते हैं तो कौन सा एक तराजू बच्चों को दिखाते हैं? उत्तर है ज्ञान और भक्ति का तराजू, जिसमें एक पुर यानी एक पलड़ा है ज्ञान का, दूसरा है भक्ति का। अभी ज्ञान का पलड़ा हल्का है, ज्ञान का पुर हल्का है, भक्ति का भारी है। धीरे धीरे ज्ञान का पुर भारी होता जाएगा, फिर सतयुग में केवल एक ही पुर रहेगा, सतयुग में और कोई पुर नहीं रहेगा। बाबा कहे फिर सतयुग में केवल एक ही पुर होगा, वहां इस तराजू की दरकार ही नहीं है। ओम शांति। रूहानी बाप मीठे मीठे रूहानी बच्चों को ज्ञान और भक्ति का राज समझा रहे हैं। यह तो अभी बच्चे जानते हैं कि बरोबर बाप आए हुए हैं और हमको फिर से पूज्य देवी देवता बना रहे हैं। जो आसुरी संप्रदाय बन गए हैं वह अब फिर से दैवी संप्रदाय बन रहे हैं। अर्थात अब भक्ति का चक्र पूरा हो गया।
यह भी अब मालूम हुआ है कि भक्ति कब से शुरू हुई है, रावण राज्य कब से शुरू हुआ है, कब पूरा होता है, फिर राम राज्य कब से शुरू होता है। तुम बच्चों की बुद्धि में वर्ल्ड की हिस्ट्री ज्योग्राफी है, बरोबर चार युग है। अभी संगम युग का चक्र व ड्रामा चल रहा है। यह हम सब बच्चों की बुद्धि में बैठा। किसकी बुद्धि में बैठा? हम प्रजापिता ब्रह्मा मुख वंशावली ब्राह्मणों की बुद्धि में बैठा। किसका नाम तो कहेंगे ना, सिवाय ब्राह्मणों के और कोई नाम नहीं निकाल सकते। ये खेल ही ऐसा बना हुआ है, ब्राह्मण फिर देवता, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र, ऐसे ये चक्र फिरता रहता है। तुम बच्चे अब याद की यात्रा सीख रहे हो अथवा याद की यात्रा सीख रहे हो अथवा पतित से पावन बन रहे हो। समझाना भी ऐसे होता है। अभी हम राम राज्य की स्थापना कर रहे हैं तो जरूर पहले रावण राज्य है। यह भी सिद्ध होता है। कौन सी बात सिद्ध होती है कि अभी रावण राज्य है तो झाड़ बहुत बड़ा है। अभी हम पूज्य देवी देवता धर्म की स्थापना कर रहे हैं तो पुराना झाड़ खलास हो, नए झाड़ की स्थापना हो रही है। यह भी हिसाब किताब बच्चे समझते हैं। हम स्वयं पूज्य सतो प्रधान थे, फिर चौरासी जन्म बाद तमो प्रधान बने, पूज्य से पुजारी बने हैं, फिर से रिपीट करना पड़ेगा। यह तो सहज समझने का है कि चक्र कैसे फिरता है। बाबा कहे ये इतना सहज चक्र समझने का है कि कैसे ये चक्र फिरता आया है। जैसे एक्टर्स शुरू से लेकर पिछाड़ी तक पार्ट बजाते हैं ना, तो यह है बेहद का राज। ज्ञान और भक्ति का राज बुद्धि में अच्छी रीति जम गया है। हम ही पूज्य सतयुगी देवता थे, फिर हम ही सीढ़ी उतरते पुजारी बने। रावण राज्य कब से शुरू हुआ, पूरी तिथि तारीख तुम जानते हो। हमने ऐसे ऐसे पुनर्जन्म लिया।
पहले हम सूर्यवंशी देवी देवता थे, फिर चंद्रवंशी बने, फिर वैश्यवंशी, फिर शूद्रवंशी, अब फिर ब्राह्मण वंशी बनकर फिर हम देवता बनते हैं। अभी तुम ब्राह्मण वंशी व ईश्वरीय वंशी हो। ब्राह्मण वंशी कहो या ईश्वरीय वंशी कहो, तुम सब जानते हो कि हम सब ईश्वर की संतान है। ये समय हम सब ईश्वर की संतान है, इसीलिए ब्रदर्स कहते हैं। वास्तव में तो ब्रदर्स होते हैं मूल वतन में, फिर पाठ बजाने लिए नीचे आना पड़ता है। यह तो बच्चे जानते हैं, हम ही शूद्र से ब्राह्मण बन पढ़कर वह संस्कार ले जाते हैं, सो हम देवी देवता बनते हैं। कल हम शूद्र थे, आज हम ब्राह्मण हैं, फिर कल हम सो देवता बनेंगे। यह राज समझाना भी होता है बच्चों को। हम सो सो हम का राज भी बाबा कहे समझाना होता है बच्चों को। सभी को सुजाग करना है, हर एक को सुजाग करना है। यह तुम किसको भी समझा सकते हो कि नई दुनिया सतयुग या पुरानी दुनिया कलयुग है, इसमें कोई सुख नहीं। बच्चे समझते हैं जब यह नया झाड़ था तो हम ही देवी देवता थे, बहुत सुख था। फिर चक्कर लगाते लगाते दुनिया पुरानी हो गई है, मनुष्य भी बहुत हो गए हैं, तो दुख भी बहुत हो गया है। बाप समझाते हैं सतयुग में तुम कितने सुखी थे, सदा सुखी तो कोई रहते नहीं। पुनर्जन्म लेने का भी कायदा है। पुनर्जन्म लेते लेते उतरते उतरते चौरासी जन्म पूरे हुए हैं, फिर नए सिर चक्र फिरना है। ज्ञान और भक्ति, आधा कल्प है दिन नई दुनिया, फिर आधा कल्प है रात पुरानी दुनिया। यह पढ़ाई याद करनी होती है। शिव बाबा को भी याद करना होता है, टीचर को भी सारा याद है ना। तुम कहेंगे बाबा को इस सारे सृष्टि की नॉलेज है। तुम भी समझते हो कि हम जो पावन पूज्य देवता थे सो अब पुजारी पतित बने हैं।
सतो प्रधान सतो रजो तमो, ये हिस्ट्री ज्योग्राफी तुम ड्रामा की समझते हो। ये पूज्य और पुजारी का खेल बना हुआ है। ऐसी ऐसी अपने साथ बातें करो, ऐसी ऐसी अपने साथ बातें करो। सतो प्रधान बनने के लिए मुख्य है ज्ञान और योग। ज्ञान है सृष्टि चक्र का और योग से हम पावन बनते हैं। ज्ञान है सारा सृष्टि चक्र का और योग से हम पावन बनते हैं। इतना सहज है, किसको भी समझा सकते हैं। जैसे बाबा भी समझाते हैं ना, सिर्फ बाबा बाहर नहीं जाते हैं क्योंकि बाप इनके साथ है ना। कोई भी मनुष्य सदगति को तो जानते ही नहीं। सदगति की बातें तो तब समझे जब सदगति दाता को पहचाने। तुम्हारे में भी नंबरवार जानते हैं, तुम समझते हो और समझाते भी हो। मूल बात है ही पतित से पावन बनने की। याद से ही तमो प्रधान से सतो प्रधान बनते जाएंगे। यहाँ के बच्चे व बाहर के बच्चे कहते हैं कि योग कैसे लगावे, पतित से पावन बनने की युक्ति क्या है, क्योंकि इसमें ही मूंझे हैं। बाबा कहे इसमें ही मूंझे हैं, तो समझाना चाहिए कि ये खेल ही हार और जीत का बना हुआ है। भारत ही पतित से पावन और पावन से पतित बनता है। आधा कल्प है ज्ञान अर्थात पावन, आधा कल्प है भक्ति अर्थात पतित। अब फिर से पतित से पावन बनना है। ये याद की यात्रा प्राचीन बहुत नामी ग्रामी है। वह तो जिस्मानी यात्राएं जन्म जन्मांतर करते नीचे गिरते गए हैं, ऐसे नहीं कि उनसे पावन बने हैं। पावन बनाने वाला है ही एक बाप, वह एक ही बार आते हैं। शिव बाबा का पुनर्जन्म नहीं कहेंगे। मनुष्य को ही चौरासी जन्म के चक्र में आना है। बाबा कहते हैं ये कहानी बहुत ही सहज है, सिर्फ कैरेक्टर जरूर बदलना चाहिए। बाबा कहे इसमें सिर्फ कहानी तो बहुत सहज है, चौरासी जन्म, सिर्फ इसमें कैरेक्टर जरूर बदलना चाहिए। जब तुम देवता थे तो तुम्हारा फर्स्ट क्लास कैरेक्टर था, अर्थात फर्स्ट क्लास चरित्र था। फिर धीरे धीरे तुम्हारा कैरेक्टर चरित्र बिगड़ता गया। रावण राज्य में तो अभी बिल्कुल बिगड़ गया है।
आधा कल्प भक्ति मार्ग में पतित बनने से हाहाकार मच गया। पावन शिवालय से फिर पतित वैश्यालय बन जाता है। रावण ने जीत पा ली, कोई कोशिश ही नहीं करते कि राम राज्य कैसे बने। बाप को ही आना पड़ता है। यह भी ड्रामा बना हुआ है। रावण राज्य में हम गिरते आए हैं, अब फिर चढ़ना है। बाप आकर जगाते हैं क्योंकि सब भक्ति में सोए पड़े हैं। बाप आए हैं तो भी सोए पड़े हैं, बाप आए हैं तो भी बाबा के सोए पड़े हैं। बाप आते ये पिछाड़ी में, जबकि सब अज्ञान नींद में सोए हैं। जैसे बाप ज्ञान का सागर है, सृष्टि के आदि मध्य अंत को जानते हैं, तुम भी जानते हो। इतने सब बच्चे बाप से सीखते हैं ना, एक बाप से सीख कर फिर वृद्धि को पाते हैं। कल्प पहले भी तुमको मनुष्य से देवता बनाया था, अभी भी तुमको जरूर बनना है। फिर कोई हल्का पुरुषार्थ करते, कोई फिर तीखा करते हैं। नंबरवार तो है ना, कोई की डल बुद्धि है, उस स्कूल में भी नंबरवार तो होते हैं ना। उस पढ़ाई में तो बीए एमए आदि की कितनी क्लास होती है, कितने मनुष्य पढ़ते हैं, सारी दुनिया में कितने एमए पढ़ते होंगे, कितने लोग पढ़ते होंगे। जो भी भारतवासी है कितने समय से पढ़ते हैं, कोई टीचर बनते, कोई क्या बनते, आजीविका करते रहते हैं। अच्छा मर गया फिर नए सिर से जन्म ले पढ़ना पड़े। वहां सतयुग में एमए आदि की पढ़ाई नहीं, वहां इस दुनिया की पढ़ाई से जैसे छूट जाते हैं। यह ड्रामा में अभी की नूंद है जो पढ़ते हैं, फिर कल्प बाद पढ़ेंगे। वहां यह किताब आदि कुछ भी नहीं होती। जो भक्ति मार्ग में होता है वह ज्ञान मार्ग में नहीं होता। भक्ति मार्ग में वो पढ़ाते आए हैं जो पास्ट हुआ, हिस्ट्री पढ़ाते हैं। बाप ने बताया है कब से राम राज्य, कब से रावण राज्य होता है, फिर हम कैसे नीचे उतरते गए। तुम्हारी बुद्धि में यह सब राज अच्छी तरह बैठ गया है। तुम्हें अब पुरुषार्थ करना है ऊंच ते ऊंच बनने का, परंतु राजाई में सब एक जैसे बन नहीं सकते।
कोई तो अच्छी रीति पुरुषार्थ करते हैं, पावन बनने के लिए दैवी गुण धारण करते हैं। तुम्हारा ईश्वरीय रजिस्टर भी है। अपनी जांच करनी है कि हमारे में कोई अवगुण तो नहीं है। गाते हैं हम निर्गुण हारे में कोई गुण नहीं। सब समझते हैं हमारे में अवगुण है। जब हमारे में सब गुण थे तो हम क्या थे? सर्वगुण संपन्न, सोलह कला संपूर्ण थे। उन्हों का राज्य था, चित्र भी है, वहां ये मंदिर आदि नहीं होंगे, वहां भक्ति मार्ग का चिन्ह भी नहीं होगा। भक्ति मार्ग में फिर ज्ञान का रिंचक मात्र चिन्ह नहीं है। यह भी तुम नंबरवार जानते हो। जो अच्छी रीति पढ़कर धारण करते हैं तो क्वालिफिकेशन भी आती रहती है। दिल में आता है कि बाप जिससे हम विश्व की बादशाही लेते हैं उनका कितना मददगार बनना चाहिए। हम हैं ईश्वरीय संतान, बाप आए ही है सबको सुखदाई बनाने, कभी कोई को दुख नहीं देते। बच्चों को इतना ऊंच बनना है। बाबा बार बार समझाते हैं, अपने पास नोट रखो, किसको दुख तो नहीं दिया। बाप सबको सुख देते हैं, हम भी सुख देवे। यह जीवन ही बाबा की सर्विस में लगाई है ना। बहुत मीठा बनने की कोशिश करनी है। कोई उल्टा सुल्टा बोले भी तो भी तुम शांत कर दो। बाबा कहे कोई उल्टा सुल्टा बोले भी तो तुम शांत कर दो, सबको सुख दो, सबको सुख का रास्ता बताना है। तो शांति धाम सुखधाम के मालिक बने। सुखदाई बनना है क्योंकि बाप सदा सुखदाता है ना, सबके दुख दूर कर लेते हैं। बुद्धि में आता है हम बहुत सुख देने वाले थे। हम जब सुख में थे तो विकार का नाम निशान नहीं था, काम कटारी नहीं चलाते थे। सतयुग में कोई दुखी नहीं होते। बाबा कहे सतयुग में कोई दुखी नहीं बनाते। बाप फिर भी बच्चों को कहते हैं अपने को आत्मा समझो, आत्मा को ही पावन बनना है। आत्मा में कोई पतित पने की निशानी न रहे।
दिन प्रतिदिन तुम उन्नति को पाते रहेंगे। नंबरवार पुरुषार्थ अनुसार राजाई पाई थी, वही फिर पाने का पुरुषार्थ कर रहे हो। देखते रहते हो कि कौन कौन कितना पुरुषार्थ करते हैं, कितने को हम सुख देते हैं। आज बाबा बार बार ये रियलाइज कराते हैं कि कितने को हम सुख देते हैं। बच्चे जानते हैं कि सतयुग में हम कोई को दुख नहीं देंगे, कम पुरुषार्थ करेंगे तो सजाएं खाकर कम पद पाएंगे, बेइज्जती होती है ना। कोई बच्चे तो बहुत सर्विस करते हैं, म्यूजियम प्रदर्शनी में कितनी मेहनत करते हैं। यह प्रदर्शनियां, म्यूजियम आदि भी वृद्धि को पाएंगे। तराजू में यह ज्ञान का तरफ भारी होता जाएगा। एक तरफ है ज्ञान, दूसरे तरफ है भक्ति। इस समय भक्ति का पूर पलड़ा बहुत भारी है, एकदम नीचे पट पड़ जाता है। बहुत वजन भारी होकर एकदम तले में चले जाएंगे। बाबा कहे बहुत वजन भारी होकर एकदम तले में चले जाएंगे। उसमें जैसे दस शेर और उसमें ज्ञान का एक पांव पड़ा है। भक्ति का पलड़ा कितना भारी है, बाबा कहे उसमें जैसे दस शेर, पहले शेर और उसकी गिनती होती थी ना, तो दस शेर और उसमें ज्ञान का एक पांव पड़ा है। फिर ज्ञान का एक तरफ भारी हो जाएगा। सतयुग में फिर एक ही पूर होता है, सतयुग में फिर दूसरा पूर होगा ही नहीं, सतयुग में एक ही पूर होता है। फिर कलयुग में भी एक ही पूर होता है, भक्ति का ही पूर चलता है। संगम पर दो पूर हो जाते हैं। कलयुग तक तो द्वापर से कलयुग तक सिर्फ भक्ति का पुर रहता है, संगम पर दो पूर हो जाते हैं। ज्ञान के पूर में कितने थोड़े हैं, कितना हल्का है, फिर वहां से ट्रांसफर हो इस तरफ भरते जाएंगे, तब भक्ति खत्म हो जाएगी। फिर एक ज्ञान का पुर रह जाएगा, दो पुर होंगे ही नहीं। बाप आकर तराजू में दिखाते हैं, कम जास्ती भी होता रहता है, कब उस तरफ कब इस तरफ बरतू हो जाते। ज्ञान में आकर फिर भक्ति के पुर में बरतू हो जाते हैं। यहाँ आए फिर कहीं चले गए तो फिर भक्ति के पुर में भरतू हो जाते। जो पक्के हैं वह तो जानते हैं स्थापना जरूर होनी है। जब हमारा राज्य होगा तब हम ही होंगे, फिर मूल वतन का पुर जास्ती हो जाएगा।
वहां बहुत आत्माएं रहेगी तो वह पुर यानी पलड़ा जास्ती हो जाएगा। फिर आधा कल्प बाद द्वापर से आते रहेंगे। इस रीति सृष्टि का चक्र फिरता रहता है। जब पतित है तब तराजू की दरकार ही नहीं। जब पतित है तब तराजू की दरकार ही नहीं। तराजू की दरकार ही तब होती जब बाप आते हैं। बाप तराजू ले आते हैं। झाड़ का ज्ञान भी तुम्हारी बुद्धि में है। पहले कितना छोटा झाड़ फिर वृद्धि को पाता रहता है। सब पत्ते सूख कर खत्म हो जाते, फिर रिपीट होता। पानी मिलने से फिर छोटे छोटे पत्ते वृद्धि को पाते हैं, फल देते हैं। हर वर्ष झाड़ खाली होगा, सब कुछ नया होगा। अभी देवी देवता धर्म वाला एक भी नहीं है। है जरूर, उन्हों का राज्य था, परंतु कब ये भूल गए हैं। तुम ब्राह्मणों का कुल भी दिन प्रतिदिन वृद्धि को पाता जाता है। तो ऐसे ऐसे इस ज्ञान को मंथन करके धारण करते रहो और समझाते रहो। अच्छा, मीठे मीठे सिक्किलते बच्चों प्रति माता पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम सब रूहानी बच्चों की रूहानी माता पिता बाप दादा को याद प्यार, गुड मॉर्निंग और नमस्ते नमस्ते। शुक्रिया बाबा, शुक्रिया। Aaj Ki मुरली से धारणा के लिए मुख्य सार। पहली पॉइंट, यह जीवन बाप की सेवा में लगाने है। बहुत बहुत सुखदाई बनना है। कोई उल्टा सुल्टा बोले तो शांत रहना है। बाप समान सबके दुख दूर करने हैं। दूसरी पॉइंट, अपने रजिस्टर की जांच करनी है। दैवी गुण धारण कर चरित्रवान बनना है। दैवी गुण धारण कर चरित्रवान बनना है। अवगुण निकाल देने हैं। आज का बाप दादा का मधुर वरदान हम बच्चों के प्रति है। स्वदर्शन चक्र के टाइटल की स्मृति द्वारा परदर्शन मुक्त बनने वाले मायाजीत भव। स्वदर्शन चक्र के टाइटल की स्मृति द्वारा परदर्शन मुक्त बनने वाले मायाजीत भव।
संगम युग पर स्वयं बाप बच्चों को भिन्न भिन्न टाइटल्स देते हैं। उन्हीं टाइटल्स को स्मृति में रखो तो श्रेष्ठ स्थिति में सहज ही स्थित हो जाएंगे। सिर्फ बुद्धि से वर्णन नहीं करो, लेकिन सीट पर सेट हो जाओ। जैसा टाइटल वैसी स्थिति हो। यदि स्वदर्शन चक्रधारी का टाइटल स्मृति में रहे तो परदर्शन चल नहीं सकता। स्वदर्शन चक्रधारी अर्थात माया जीत, माया उसके आगे आने की हिम्मत भी नहीं रख सकती। स्वदर्शन चक्र के आगे कोई भी ठहर नहीं सकता। आज का स्लोगन है, वानप्रस्थ स्थिति का अनुभव करो और कराओ तो बचपन के खेल समाप्त हो जाएंगे। वानप्रस्थ स्थिति का अनुभव करो और कराओ तो बचपन के खेल समाप्त हो जाएंगे। अच्छा, ओम शांति।